ये हैं आशीष भाई जिन्होंने भोपतपुर रेलवे स्टेशन से इंस्पेक्शन ट्रेन और कानपुर काठगोदाम गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन का वीडियो भोपतपुर रेलवे स्टेशन से बनाकर भेजा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आशीष भाई, थैंक यू सो मच. आप जहां कहीं भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। भोपतपुर रेलवे स्टेशन शाहजहांपुर-पीलीभीत रूट पर पड़ता है। जैसे पीलीभीत से आप शाहजहांपुर की दिशा में बढ़ेंगे तो पहला स्टेशन भोपतपुर ही रेलवे स्टेशन आता है। यहाँ पर देख सकते हैं वेब सेवन लोको वाली कानपुर गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन, कितना खूबसूरत लोको लग रहा है। एडवर्टाइजमेंट किया गया है सकरानी वॉल पुट्टी का, इसका भी पैसा रेलवे को मिलता है एडवर्टाइजमेंट का। तो एक बहुत ही अच्छा अनुभव जब पहली बार कानपुर से चलकर काठगोदाम जाने के लिए गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन खड़ी हुई है। जो इंस्पेक्शन ट्रेन अभी गई है वो शाहजहांपुर की दिशा में गई है और ये पीलीभीत की दिशा में जाने के लिए यहाँ से चल दी है, तैयार खड़ी थी और सिग्नल हो गया है, ये देखिए। तो बहुत ही अच्छा दिन और ऐतिहासिक दिन भी कह सकते हैं, क्योंकि जो आपका रसुइया रेलवे स्टेशन है वहाँ पर नॉन इंटरलॉकिंग और एडिशनल जो ट्रैक लूप लाइन बनाने का काम है वो चल रहा है। तो इसी वजह से कई ट्रेनों को इस रूट पर डाइवर्ट किया गया और हम आप लोगों को ये पहली ट्रेन का वीडियो दिखा पा रहे हैं और जो गरीब रथ है वो भी पहली बार इसी रूट से गुजर रही है। तो ये ट्रेन शाहजहांपुर-पीलीभीत भोजीपुरा के रास्ते का काठगोदाम तक जाएगी। बाकायदा भोजीपुरा में इसका लोको भी रिवर्स किया जाएगा। तो देख सकते हैं हरे रंग के कोचेज लगे हुए हैं और हरे रंग के कोचेज सभी ट्रेनों में नहीं होते हैं, क्योंकि एलएचबी ट्रेन अब जो चलती है उसमें लाल रंग के कोचेज लगे होते हैं, नीले रंग के लगे होते हैं, आईसीएफ नीले रंग के बहुत दिखाई पड़ते हैं। तो एक खूबसूरत सा प्यारा सा वीडियो भोपतपुर रेलवे स्टेशन से KANPURKathgodamGaribRath एक्सप्रेस ट्रेन का थर्ड एसी कोच वाली पूरी ट्रेन है। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? आने वाले समय में गरीब रथ एक्सप्रेस को भी एलएचबी कोचेज में परिवर्तित किया जाएगा। जब भी कभी इसका परिवर्तन होगा एलएचबी कोचेज में, आप लोगों को उसकी सूचना दी जाएगी। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के साथ।